नागपुर के जंगल में एक खूबसूरत नागिन रहती थी, जिसका नाम था नगीना। वो सौ साल से भी ज़्यादा पुरानी नागिन थी, जो नागमणि की रक्षा कर रही थी। नगीना बहुत ही दयालु और हिम्मत वाली नागिन थी। एक दिन नागपुर के जंगल में कुछ लोग आए और चुपके से पेड़ के नीचे दो बच्चों को रखकर चले गए। वो बच्चे बहुत ही जोर जोर से रोने लगे। तभी बच्चों के रोने की आवाज़ नगीना के कानों में पड़ी।
इतने घने जंगल में किसके बच्चे रो रहे हैं? चलकर देखना पड़ेगा।
आवाज़ का पीछा करते करते नागिन उन बच्चों तक पहुंच जाती है और देखती है कि बच्चे बिल्कुल अकेले जोर जोर से रो रहे थे। उनके पास कोई नहीं था। तभी वहां एक नाग आ जाता है। नगीना अपने नागिन रूप में आकर उस नाग को डरा कर भगा देती है और बच्चों को अपनी गोद में उठा लेती है।
ये दोनों तो लड़कियां हैं। आज से मैं इन दोनों बच्चों को पालूंगी और इन्हें मैं ही बड़ा करूंगी। ये दोनों तो कितनी प्यारी हैं।
नगीना ने अपनी जादुई शक्तियों से दोनों बच्चों के लिए बोतल का इंतजाम किया और जो जो उनको जरूरी था वो सब सामान का भी इंतजाम किया और बहुत ही प्यार से दोनों बच्चियों की देखभाल करने लगी और दोनों बच्चियों का बहुत ही प्यारा सा नाम रखा, अंजलि और रूपम। दोनों बच्चों में अंजलि थोड़ा सांवले रंग की थी, फिर भी नागिन नगीना दोनों बच्चों में भेदभाव नहीं करती थी और बहुत ही अच्छे से उन दोनों का ख्याल रखती थी। अंजलि और रूपम को पता नहीं था कि उनकी माँ नागिन थी। नगीना ने अपनी दोनों बच्चियों को कभी पता नहीं लगने दिया। हर वक्त नगीना उन दोनों का ख्याल रखती, हर बुरी चीज और जंगल में बुरे जानवरों से उनकी हिफाजत करती। देखते ही देखते दोनों बच्चियां अंजलि और रूपम 18 साल की हो गई। हर रात को नगीना को अपने नागिन रूप में आना था, इसलिए वो अंजलि और रूपम को सुलाकर जंगल की तरफ चल पड़ती। एक दिन नगीना दोनों रूपम और अंजलि को सुलाकर जंगल की तरफ निकल पड़ती है। तभी अंजलि और रूपम उठ जाती है।
ए, माँ हमें हर रोज सुलाकर कहाँ चली जाती है? चलो रूपम चलकर देखते हैं।
नहीं नहीं, माँ डांटेंगी।
अरे कुछ नहीं होगा, चलो चलकर देखते हैं।
अंजलि और रूपम उठकर अपनी माँ के पीछे जंगल की तरफ निकल पड़ते हैं और दोनों देखते हैं कि नागिन नगीना कुछ दूर जाकर धीरे धीरे से अपने नागिन रूप में आने लगी। ये देखकर रूपम और अंजलि बहुत ही ज्यादा डर जाती हैं और चीख पड़ते हैं। नागिन नगीना पीछे मुड़कर देखती है तो उसकी दोनों बेटियां अंजलि और रूपम खड़ी होती है।
वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है और अपने इंसानी रूप में आकर दोनों अंजलि और रूपम के पास आ जाती है। दोनों अंजलि और रूपम अपनी माँ से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है,
तुमने तो हमें धोखा दिया है, तुम हमारी माँ नहीं हो, तुम तो कोई नागिन हो।
तुम हमारी माँ नहीं हो सकती, हमें तुम्हारे साथ नहीं रहना, हम कहीं और रहेंगे, हम जा रहे हैं यहाँ से।
बच्चों, ऐसा मत कहो, मुझे छोड़कर मत जाओ, मैं तुम दोनों से बहुत प्यार करती हूँ, मैं ही तुम्हारी माँ हूँ।
अंजलि और रूपम दोनों अपनी माँ को छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। नागिन नगीना बहुत ही जोर जोर से रोने लगती है क्योंकि वो अपनी दोनों बच्चियों से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। अंजलि और रूपम दोनों अपनी माँ को छोड़कर जंगल में रात भर भटकते भटकते सुबह गांव में पहुंच जाते हैं।
रूपम, हम क्या करेंगे? हम अपना गुजारा कैसे करेंगे?
लोगों के घर में काम करेंगे और अपना गुजारा हम खुद ही करेंगे, हमें उस Nagin Maa के पास नहीं जाना है। दोनों एक घर के पास जाती है और काम के लिए पूछने लगती है। वो औरत अंजलि और रूपम को अपने घर का सारा काम करने के लिए कहती है। दोनों अंजलि और रूपम उस औरत के घर का सारा काम करते हैं। जब पैसे देने की बारी आई, उस औरत ने दोनों को डांट कर वहां से भगा दिया। दोनों बहुत ही उदास होकर और एक घर के पास आए और उनसे काम के लिए पूछने लगी। उस औरत ने भी उन दोनों से बहुत सारा काम करवाया। दोनों को बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। उस औरत ने बहुत ज़्यादा काम करवाने के बाद दोनों को सड़ा हुआ खाना दिया। ये देखकर दोनों अंजलि और रूपम रो पड़ी और अपनी माँ को याद करने लगी।
वो जैसी भी थी हमारी माँ थी, वो हमारा कितने अच्छे से ख्याल रखती थी। चलो हम उन्हीं के पास चलते हैं और उनसे माफी मांगते हैं, हमने उनके साथ बहुत ही ज्यादा बुरा बर्ताव किया है।
वो दोनों जंगल में दौड़ते दौड़ते अपने घर के पास आए और देखा कि उनकी माँ घर में नहीं थी। दोनों अंजलि और रूपम जंगल में अपनी माँ को ढूंढ रही थी। तभी उन्हें जंगल में एक साधु बाबा मिलते हैं। वो साधु बाबा नागिन नगीना को बहुत सालों से जानते थे और अंजलि और रूपम के बारे में भी जानते थे। साधु बाबा ने अंजलि और रूपम को सारी बात बताई कि कैसे नागिन नगीना ने उन्हें पाला और वो उनकी माँ नहीं थी, फिर भी उन दोनों का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखा। ये सुनकर दोनों अंजलि और रूपम और भी ज़्यादा रोने लगी।
साधु बाबा ने दोनों को नगीना का पता बताया कि वो पहाड़ों की तरफ गई है। अंजलि और रूपम पहाड़ियों की तरफ निकल पड़ती है और वहां पहुंचती है जहां नागिन नगीना थी। वो दोनों नागिन नगीना के पास जाकर माफी मांगने लगती है। अपने दोनों बच्चों को माफी मांगता देख नागिन नगीना उन्हें माफ कर देती है और अपने दोनों बच्चों को गले लगा लेती है। इसके बाद वो सब लोग राजी खुशी रहने लगते हैं। बहुत समय पहले की बात है, गौतमपुर राज्य में शैलेंद्र नाम का राजा राज करता था। एक दिन उसके दरबार में एक चोर चोरी करते हुए पकड़ा जाता है। सैनिक उसे राजा के सामने पेश करते हैं। चोर को देखकर मंत्री सूर्य चौहान राजा से कहता है,
महाराज, मुझे लगता है कि चोरी की सजा के लिए इसका दाहिने हाथ की उंगली काट देनी चाहिए, जिससे ये कभी चोरी नहीं कर पाएगा और ये सजा देखकर कोई भी चोर चोरी करने से घबराएगा।
मंत्री सूर्य चौहान, आप एक बुद्धिमान मनुष्य हैं। कोई भी व्यक्ति अगर गलती करता है तो उसे अपनी गलती सुधारने के लिए एक बार मौका जरूर देना चाहिए। मैं सोच रहा हूँ कि इस चोर को छह महीने तक खेती बाड़ी करनी होगी और वो सारे पैसे लौटाने होंगे जो इसने चोरी किए हैं, और यही इसकी सजा होगी। और इसे ये भी सीख मिलेगी कि बिना चोरी के कैसे जिंदा रहा जा सकता है। सही कहा ना?
सैनिक चोर को लेकर चले जाते हैं। तभी वहां एक साधु आता है और महाराज शैलेंद्र से कहता है,
महाराज की जय हो।
नमस्ते साधु जी।
आयुष्मान भव महाराज, आज मैं आपके सामने एक प्रस्ताव लेकर आया हूँ।
बोलिए साधु जी।
बात यह है कि मैं एक अनाथ आश्रम स्थापित करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मुझे 2000 स्वर्ण मुद्रा की जरूरत है। मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, लेकिन मेरे पास एक जादुई फूल है। अगर आप उस फूल के बदले मुझे 2000 स्वर्ण मुद्राएं देंगे तो वो जादुई फूल आपकी हर परेशानी को दूर करेगा।
हाँ साधु जी, मैं जरूर आपकी मदद करूंगा। मंत्री सूर्य चौहान, राज भंडार में से साधु जी को 2000 सोने की मुद्रा दी जाए।
जी महाराज।
मंत्री राज भंडार में से 2000 मुद्राएं लेकर आता है। राजा उन मुद्राओं को साधु को दे देता है। साधु अपने थैले में से जादुई फूल निकालता है और राजा को दे देता है और राजा से कहता है,
बहुत बहुत धन्यवाद महाराज, ये लीजिए आपका जादुई फूल। अब मुझे यहाँ से जाने की इजाजत दीजिए।
साधु वहाँ से चला जाता है और अगले दिन राजा शैलेंद्र खाना खाने बैठते हैं। खाना खाते समय शैलेंद्र मंत्री सूर्य चौहान से कहते हैं,
मंत्री सूर्य चौहान, आज का खाना तो कल के खाने से बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट बना है।
महाराज, खाना बनाने वालों को खुश रखने के लिए आप हर दिन ये बात बोलते हैं, लेकिन क्या हमारा खाना सचमुच अच्छा होता भी है?
काम करने वालों की अगर तारीफ नहीं करेंगे तो उनको काम में कैसे मन लगेगा?
तभी राजमहल का एक नौकर आता है और महाराज शैलेंद्र से कहता है,
महाराज, एक पंडित आपसे मिलने के लिए आए हैं, वो बहुत रो रहे हैं महाराज।
अभी तो मैं खाना खा रहा हूँ, चलो ठीक है, उन्हें अंदर भेज दो।
पंडित महाराज शैलेंद्र के पास आता है और कहता है,
महाराज, मेरी मदद कीजिए।
अगर आप मुझे पहले अपनी परेशानी बताएंगे तभी तो मैं आपकी मदद करूंगा।
मेरा बेटा बहुत बीमार है, मैंने उसका बहुत इलाज कराया लेकिन वो ठीक नहीं हो पा रहा, इसलिए मैं आपके पास आया हूँ। महाराज, आप ही कोई उपाय बताइए।
अच्छा, आपकी ये परेशानी है। मंत्री सूर्य चौहान, सिपाही से कह दो कि वो जादुई फूल ब्राह्मण जी को दे दे।
मंत्री सैनिक से कहकर वो जादुई फूल महाराज के सामने पेश करता है। महाराज शैलेंद्र वो फूल पंडित को दे देते हैं और पंडित से कहते हैं,
ये लीजिए, ये जादुई फूल है, आप इसे अपने बेटे के बिस्तर के पास रखना, वो जल्दी ठीक हो जाएगा।
ठीक है महाराज, भगवान आपको हर खुशी दे।
पंडित फूल लेकर वहां से चला जाता है। महाराज शैलेंद्र घोड़ों पर सवार होकर सूर्य चौहान और सैनिकों के साथ राज्य की सैर करने निकलते हैं। बाहर का नजारा देखकर महाराज शैलेंद्र कहते हैं,
वाह, चारों तरफ देखो कितनी हरियाली ही हरियाली है और कितनी सुंदर हवा चल रही है। ये देखकर ही मेरा तो मन भर गया। राज्य में सभी लोग शांति और समृद्धि से रह रहे हैं। सही कहा ना मैंने?
सही कहा महाराज, आपके राज्य में सभी खुशी खुशी रहते हैं। आपकी वजह से राज्य के लोगों को किसी भी चीज की कोई परेशानी नहीं होती है।
तभी वहां पर वो साधु जी आ जाते हैं।
महाराज की जय हो। महाराज, मुझे पता चला कि आपने वो फूल किसी पंडित को दे दिया है।
हाँ साधु जी, पंडित के बेटे की तबीयत बहुत खराब थी। दवाई खाने के बाद भी वो ठीक नहीं हो पा रहा था, इसलिए मैंने उसको वो फूल दे दिया ताकि उसका बेटा ठीक हो जाए।
अगर आपको वो जादुई फूल वापस चाहिए तो आपको मेरे अनाथ आश्रम आना होगा।
इतना कहकर साधु वहां से चला जाता है। शैलेंद्र अपने आप से कहते हैं,
ठीक है, मैं आश्रम के लिए निकल पड़ता हूँ, देखता हूँ कि मुझे फूल मिलता है या नहीं।
महाराज शैलेंद्र कुछ समय बाद एक समुंदर के पास आते हैं। वहां पर एक आदमी होता है। महाराज शैलेंद्र उससे अनाथ आश्रम का रास्ता पूछते हैं।
तुम मुझे अनाथ आश्रम का रास्ता बता सकते हो? अरे महाराज, अनाथ आश्रम का रास्ता तो बहुत मुश्किल है, वहाँ पहुँचना भी कोई आसान बात नहीं है। मैं महाराजा शैलेंद्र हूँ, मैं कोई भी परेशानी उठाने के लिए तैयार हूँ। क्या तुम मेरी सहायता करोगे?
महाराज, वो देखिए, समुद्र के बीच में जो मंदिर दिख रही है ना, उसी के बगल में ही अनाथ आश्रम है। वहाँ नाव से जाना बहुत खतरा है। अगर आपको अपनी जान दांव पर लगाना है तो मैं आपको ले चलता हूँ। मुझे अपनी जान की परवाह नहीं है, बस मुझे तुम ले चलो। ठीक है, चलो मैं आपको ले चलता हूँ। आइए बैठिए नाव में।
महाराज शैलेंद्र नाव में बैठ जाते हैं। वो आदमी नाव चलाने लगता है और महाराज शैलेंद्र से कहता है,
महाराज, आप साधु जी से मिलने जा रहे हैं? आपको कैसे पता कि मैं साधु जी से मिलने जा रहा हूँ? आपने अनाथ आश्रम के बारे में पूछा ना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि वो आश्रम उनका ही है। सिर्फ उसी आश्रम में जादुई फूल मिलता है। मैं जादुई फूल लेने जा रहा हूँ, ये बात तुम्हें कैसे पता? इस समुद्र में मैं अकेला ही नाव चलाता हूँ, मुझे सब पता है, सब कुछ जानता हूँ मैं।
फिर अचानक बादल जोर जोर से गरजने लगती हैं और तेज तेज हवाएं चलने लगती है और बारिश होने लगती है, जिस वजह से नाव उछलने लगता है। महाराज शैलेंद्र जोरों से चिल्लाने लगते हैं,
हे भगवान, ये क्या हो रहा है? बचा लो मुझे।
थोड़ी देर बाद महाराज शैलेंद्र अपने आप को समुद्र से बाहर एक शांत सी जगह पर पाते हैं। महाराज शैलेंद्र अपने आप से कहते हैं,
ये मैं कहाँ पर पहुँच गया? ये जगह तो कितनी शांत है। इसका मतलब मैं शायद आश्रम पहुँच गया। यहीं पर होगा अनाथ आश्रम। सामने मंदिर है, उसके बगल में ही अनाथ आश्रम है। मुझे अंदर जाकर देखना होगा।
जैसे ही महाराज शैलेंद्र आश्रम में जाते हैं, तभी वहां देखते हैं कि एक बड़ा सा पहलवान खड़ा है और वो महाराज शैलेंद्र से कहता है,
कहाँ जा रहे हो तुम? अनुमति के बिना इस आश्रम में कोई नहीं आ सकता।
मैं महाराजा शैलेंद्र हूँ। महाराजाओं को किसी भी आश्रम में प्रवेश करने के लिए कोई अनुमति की जरूरत नहीं होती।
तभी अचानक उस पहलवान के शरीर में तेज रोशनी होने लगती है। ये देखकर महाराज शैलेंद्र कहती हैं,
इतनी तेज रोशनी है, मेरी आंखें जल रही है।
थोड़ी देर बाद अचानक महाराज शैलेंद्र अपने आप को अनाथ आश्रम में पाते हैं। वो देखते हैं कि आश्रम में बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं और एक कमरे में साधु जी बैठे हुए हैं। महाराज शैलेंद्र साधु जी के पास जाते हैं।
नमस्ते साधु जी, क्या यही आपका अनाथ आश्रम है?
हाँ महाराज, यही मेरा अनाथ आश्रम है।
साधु जी, जैसा आपने कहा था वैसे ही मैं जादुई फूल यहाँ लेने आया हूँ।
वो फूल एक दुर्लभ फूल है जिसे पाने के लिए आपने हजारों कष्ट सहे हैं, इसलिए आज आप मेरे मेहमान हैं और जादुई फूल आपका पुरस्कार है।
साधु जी वो फूल लाते हैं और महाराज शैलेंद्र को दे देते हैं। महाराज शैलेंद्र वो फूल लेकर वहां से चले जाते हैं।
रास्ते में उन्हें एक रोती हुई औरत और एक मृत आदमी दिखाई देता है। वो औरत बहुत रो रही थी। महाराज शैलेंद्र उस औरत के पास जाते हैं और उससे कहते हैं,
क्या हुआ? आप क्यों रो रही हो और आप कहाँ से आई हो?
वो औरत रोते हुए महाराज शैलेंद्र से कहती है,
मैं राजा शैलेंद्र जी की प्रजा हूँ। मेरे माँ बाप दोनों ही नहीं हैं। मेरे पति ने मुझसे शादी करके मुझे सहारा दिया था और आज वो भी मुझसे दूर हो गए। अब मैं कैसे जीऊँगी? कौन सहारा देगा मुझे? इनके बदले मेरी मौत क्यों नहीं हो गई?
उस औरत की बात सुनकर महाराज शैलेंद्र सोचने लगते हैं।
ये तो मेरी ही राज्य की प्रजा है, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए।
महाराज शैलेंद्र उस औरत से कहते हैं,
सुनो बेटी, मैं तुम्हारा दुख दूर कर दूंगा। मैं ही महाराज शैलेंद्र हूँ। तुम मेरे राज्य की प्रजा हो तो तुम्हारी रक्षा करना मेरा फर्ज है। तुम ये फूल ले लो, तुम्हारी सारी परेशानी दूर हो जाएगी।
महाराज, मैं ये फूल लेकर क्या करूँगी?
बेटी, ये कोई मामूली फूल नहीं है, ये एक जादुई फूल है। इस फूल की वजह से तुम्हारा पति फिर से जीवित हो जाएगा।
वो औरत महाराज शैलेंद्र से वो फूल ले लेती है। जैसे ही वो औरत फूल लेती है, अचानक वहाँ बहुत तेज रोशनी होने लगती है। वो औरत और आदमी भगवान भोलेनाथ जी और पार्वती जी के रूप में बदल जाते हैं और भोलेनाथ जी महाराज शैलेंद्र से कहते हैं,
राजा शैलेंद्र, तुम्हारे त्याग की कोई तुलना नहीं है। दो हजार सोने के मुद्राओं के बदले तुम्हें एक जादुई फूल मिला, वो भी तुमने एक पंडित को दे दिया।
हम तुम्हारे बलिदान का फिर से परीक्षा लेने आए थे। हमने साधु जी को इसीलिए तुम्हारे पास भेज दिया।
और इस बार तुमने अपनी जान की परवाह किए बिना जो फूल प्राप्त किया था, वो भी तुमने एक दुखी औरत को दे दिया, वो भी बिना कुछ सोचे समझे। तुम धन्य हो।
हम तुम्हें आशीर्वाद देते हैं कि तुम्हारे राज्य में कोई भी इंसान कभी दुखी नहीं होगा। तुम्हारे राज्य की प्रजा तुम्हें एक महान राजा मानकर हमेशा सम्मान करेगी।
इतना कहकर भोलेनाथ जी और पार्वती जी वहां से गायब हो जाते हैं और महाराज शैलेंद्र अपने राज्य में चले जाते हैं और खुशी-खुशी रहने लगते हैं।